जय माँ काली, जय माँ कामाख्या। आप लोग कैसे फ्रेंड? ठीक है, आशा करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल सही और स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए मैं एक नया वशीकरण लेके आई हूँ। जैसे कि मेरे पास कॉल आती रहती हैं कि आप कुछ ऐसा उपाय बता दो और ऐसा या तो टोटका बता दो कि किस जो शराब पीते हैं उनकी शराब कैसे छुड़वा दें। तो आज उन्हीं को वश में करने के लिए, उन्हीं के लिए एक वशीकरण लेके आई हूँ जो कि आप कर सकते हैं और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट काम आने वाला है और काम करेगा भी। तो इसलिए आज ऐसा वशीकरण दिखा रही हूँ मैं यहाँ पे जो कि आप करेंगे और ऐसी परेशानियों से दूर हो जाएंगे। जो शराब ज़्यादा पीते हैं उनकी भी कॉल आती है और ज़्यादातर जो लेडीज़ से परेशान हैं उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा वशीकरण है जो आप घर बैठे बिठाए कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है कि जो आपके चाहे हस्बैंड हो या कोई भी हो जो शराब पीता है, जिस ब्रांड का वो शराब पीते हैं उसी ब्रांड का आपने शराब को लेके आना है, बोतल को लेके आना है। मैंने यहाँ पे ऐसी ही एक बोतल रख ली है। तो आप जो जो कोई पीता है उसी ब्रांड का चाहिए, किसी अलग ब्रांड का मत लेना। इसलिए पता कर लेना कि कौन से ब्रांड का पीते हैं तो उससे ज़्यादा अच्छा टोटका होगा। अगर नहीं पता हो तो आप कोई सी ले सकते हैं, नहीं तो ज़्यादातर कोशिश वही करें जो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। तो आपने क्या करना है, बहुत ही इजी और बहुत ही आसान सा है वशीकरण। तो आपने ये बोतल उसी ब्रांड का ले लिया और यहाँ पे फूल वाली दो लौंग ली है, फूल वाली दो लौंग ली है यहाँ पर। और उसके बाद आपने बोतल का ढक्कन खोल लेना है। खोलने के बाद आपने फूल वाली लौंग इसके अंदर डाल देना है और डालने के बाद आपने क्या करना है, काल भैरव के मंदिर में जाना है। वहाँ से काल भैरव के मंदिर में जाएं और जाने के बाद आपने इस बोतल को वहाँ पे प्रसाद के तौर पे चढ़ा देना है। चढ़ाने के बाद पंडित जी से आपने इस बोतल को फिर से वहाँ से वापस लेना है। प्रसाद जैसे बन जाता है ये चढ़ाने के बाद तो आपने वहाँ से ले लेना है। अगर पंडित जी ना दें आपको तो आप इसी बोतल के बदले आप उनको वहाँ पे पैसे दे दें या चढ़ा दें वहाँ पे पैसे मंदिर में, और उसके बाद इस बोतल को ले आएँ, क्योंकि आपको पूरा टोटका करना है, वशीकरण करना है उस व्यक्ति का जो कि शराब पीता है और अपनी वाइफ को परेशान करता है, उस व्यक्ति को जो कि हर किसी को परेशानी में डाल देता है। शराब पीने की लत बुरी होती है और उसके बाद वो छूटती नहीं है। तो आप इससे भी छुटकारा पा सकते हैं इस तरीके का वशीकरण करके। तो आपने वहाँ से लाने के बाद फिर घर में वापस ले आएँ और ला के उसमें फिर से दो लौंग वापस डालें। डालने के बाद आपने क्या करना है कि ये करना है किसी भी शनिवार के दिन, शनिवार के दिन ही बोतल को लेके आना है और उसके बाद आपने शन, वहाँ पे भैरव के मंदिर में, आपने काल भैरव के मंदिर में जाना है और शनिवार के दिन ही ये चढ़ानी है। चढ़ाने के बाद आप ले आएँ इसे वापस और दो लौंग फिर से डालें। डालने के बाद आपने क्या करना है, किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे जाएँ और जाने के बाद वहाँ गड्ढा करके इसको दबा के इस बोतल को आ जाएँ। और उसके बाद आप देखेंगे ऑटोमेटिक ऐसा चमत्कार होगा कि जो व्यक्ति पीता है शराब, उसकी धीरे धीरे करके ये शराब छूटनी शुरू कर देगी। जैसे ये टोटका करेंगे, असर उसी टाइम से शुरू हो जाएगा। धीरे धीरे करके वो व्यक्ति एकदम नफ़रत करने लगेगा और धीरे धीरे आपके वश में हो जाएगा और वो शराब चालीस दिन के अंदर छोड़ने लगेगा। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ ये टोटका है वशीकरण। जब ये इसका रिज़ल्ट मिला है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे वीडियो दिया जा रहा है। तो आप लोग ये ज़रूर करें और काम करेगा। जो अगर जिसको परेशानी है घर में, जो व्यक्ति पीता है शराब को या कोई औरत परेशान है और बहुत ज़्यादा, ज़्यादातर लेडीज़ ही परेशान होती हैं जिनका घर ख़राब होता है, उनकी शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब होती है, उनके बच्चे ख़राब होते हैं, उनका घर परिवार सही नहीं चल पाता। तो आज आपके लिए ऐसा ही वशीकरण लेके आई हूँ और आपने हंड्रेड परसेंट इसे करना है, करके इससे छुटकारा पाना है, उस व्यक्ति को भी छुटकारा दिलाना है जो शराब पीता है। तो आपने ये बगैर बताए हुए काम करना है, किसी को पता नहीं चले। आपने शराब को ले आना है और फिर काल भैरव के वहाँ पे जाके चढ़ा देना मंदिर में। और उसके बाद दो लौंग और डालने के बाद पीपल के पेड़ के नीचे गड्ढा करके आपने इसको दबा देना है। अगर आप गड्ढा ना कर पाएँ तो आप पीपल के पेड़ के नीचे ही आप इसको रख के और आ भी सकते हैं, तब भी आपका हंड्रेड परसेंट काम करेगा वशीकरण। तो आज आपको ये कैसा लगा वशीकरण आप लोग ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना वीडियो को, और अगर बहुत ही अच्छा लगा तो आप शेयर ज़रूर करना ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, जैसा आपको अच्छा लगे। आप फेसबुक पे हैं तो अपने ग्रुप में करें और व्हाट्सअप पे हैं तो अपने ग्रुप में करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो कि हर किसी को ये वीडियो मिले और हर कोई इससे छुटकारा पा सके और अपनी आदतों को सुधार सके, घर परिवार को अच्छे से चला सके। और बहुत ही अच्छा लगा तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे जय महाकाली का फीडबैक अपना देंगे, मुझे भी इससे पता चलेगा कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है। देखकर छोड़ मत देना, जय महाकाली ज़रूर लिखना। जो मेरे चैनल पे पहली बार आते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन बटन के साथ में, जो कि आने वाले हर एक आपको वशीकरण अच्छे से अच्छे यहाँ पे मिलते रहेंगे और आप लोगों लोगों की लाइफ को भी सही करने के लिए सजेशन यहाँ पे मिलते रहेंगे। तो तब तक के लिए मिलते हैं। जय महाकाली, जय माँ कामाख्या।